नमस्कार, खबर बिहार में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंजलि आनंद। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। छपरा में जहरीली शराब कांड पर इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है। जहरीली शराब से मरने वालों का आंकड़ा बढ़ते जा रहा है। जहरीली शराब से अब तक तिरपन लोगों की मौत हो चुकी है। कई और लोग जिंदगी और मौत के बीच जूझ रहे हैं। छपरा में जहरीली शराब से मौत के बाद मातम पसरा हुआ है और आपको ये बता दें कि लगातार मरने वालों का आंकड़ा बढ़ते ही जा रहा है। अब तक तिरपन लोगों की मौत हो चुकी है और बताया ये जा रहा है कि कई लोग अब भी बीमार हैं, उनकी स्थिति गंभीर बताई जा रही है। कई लोगों को तो रेफर कर दिया गया है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, लगातार मौत का आंकड़ा बढ़ते जा रहा है और आपको वो बयान भी हम दिखा रहे हैं। सवाल ये उठता है कि ऐसी स्थिति में भी बयानबाजी हो रही है। हालांकि ग्राउंड जीरो से
अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है। ये अचार के बिजनेस करके महीने के पांच लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
Zee Bihar Jharkhand हर अपडेट दिखा रहे हैं। हमने आपको अस्पताल के बाहर की तस्वीरें दिखाई। आज भी आपको बता दें कि कई लोग पहुंच रहे हैं और सबसे विडंबना कह लीजिए कि एक तरफ शराब से लोगों की मौत हो रही है तो दूसरी तरफ आपको यह भी बता दें कि शराब से मौत होने के बाद भी अब भी लोग शराब का सेवन कर रहे हैं। ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है। तो आपको बता दें कि बिहार के सारण जिले में जहरीली शराब का सेवन करने के मामले में अब तक तिरपन लोगों की मौत हो गई। वहीं तीन युवक और एक महिला समेत चार लोगों का इलाज एनएमसीएच में चल रहा है। बताया जाता है कि जहरीली शराब पीने के बाद तबीयत बिगड़ने के बाद परिजनों ने आनन फानन में छपरा के सदर अस्पताल में भर्ती कराया, लेकिन मरीजों की हालत ज्यादा खराब होता देख उसे बेहतर इलाज के लिए राजधानी पटना के दूसरे सबसे बड़े अस्पताल एनएमसीएच रेफर किया गया, जहां इलाज के दौरान एक व्यक्ति की मौत भी हो गई और दो लोगों की आंखें की रोशनी चली गई। वहीं एक महिला की हालत अभी भी चिंताजनक बनी हुई है। इस घटना से मरीज के परिजनों में आक्रोश है। तमाम जानकारी के साथ हमारे साथ छपरा से ग्राउंड जीरो से रजनीश लाइव जुड़े हुए हैं और वहीं राकेश भी छपरा से जी मीडिया संवाददाता जुड़े हुए हैं। रजनीश, सवाल ये उठता है, आप अस्पताल के बाहर मौजूद हैं, वहां लगातार पहुंच रहे मरीज, किसी की स्थिति गंभीर बताई जा रही है, मौत का आंकड़ा बढ़ते जा रहा है। रजनीश, ये तो बड़ा नरसंहार कह सकते हैं और शर्म की बात है, बयानबाजी हो रही है और कोई जिम्मेदारी लेने को अब भी तैयार नहीं है।
देखिए, स्थिति यहाँ पे अभी वैसी है और कुछ लोग जो है लगातार हॉस्पिटल में पहुंच रहे हैं, जिस तरीके से समस्या हो रही है इसको लेकर।
हम्म।
और ये जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है यहाँ पे छपरा में, देखिए एक और यहाँ पे लोग हैं, किस तरीके की क्या समस्या हुई है आपके साथ?
समस्या थोड़ा चक्कर टाइप के आ रहा था हमको, तो चेकअप कराए हैं। चेकअप कराने से डॉक्टर साहब बोले कि आप ठीक है, आप जाइए दवा लीजिए।
तो किस दिन शराब पी थी आपने?
हम सर, हमारे घर में एक बारात था, इतवार के दिन है, पार्टी में थोड़ा बहुत हल्का हम पी लिए थे, तो हमको शक आ रहा था, तो शक से हमने जांच कराए।
जांच कराने के बाद डॉक्टर साहब बताए कि ठीक है आप जाइए, दवा दे रहे हैं, दवा से आपको ठीक हो जाएगा। चेकअप हुआ।
चक, चक्कर आ रहा था, बीपी बढ़ गया था।
जी जी।
तो आखिर शराब कहाँ मिल पाता है? यहाँ जो शराबबंदी है, शराब उपलब्ध है
अब सर वो लाने वाला था, वो बाद जो पीता खाता है रात दिन वो जानता है कि शराब कहाँ मिलता है कहाँ नहीं।
तो आपने उससे ले लिया।
हाँ, उससे थोड़ा बहुत हमको दिया था तो लिए थे।
तो देखिए ऐसे भी लोग हैं जो समस्या आने पर हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं और स्पष्ट बता रहे हैं कि शराब का सेवन किया था, चक्कर आ रहा है, समस्या जो है वो बढ़ी है तो हॉस्पिटल आ रहे हैं। कई सीरियस केस जो है यहाँ से वो छपरा रेफर किए गए हैं। एक जो आज सुबह में हमारे सामने यहाँ से रेफर किया गया था, मुन्ना आलम, उसकी मौत हो गई है और अभी थोड़ी देर बाद डेड बॉडी जो है यहाँ पे आएगा, चूंकि स्थानीय यहाँ के निवासी हैं। इसके अलावा स्थानीय जो सांसद है जनार्दन सिंह सिग्रीवाल वो पहुंचने वाले हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो 50 से ज़्यादा की संख्या जो है वो मौत का आंकड़ा हो चुका है। हालांकि अनधिकृत तौर पे अगर देखेंगे तो जो स्थानीय लोगों के अनुसार ये आंकड़ा काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन सबसे गंभीर जो सवाल है वो यही है कि जब शराबबंदी है तो फिर शराब मिल रहा है। देखिए, सुबह में जो यहाँ पे दो पेशेंट आए थे, उन्होंने बीती रात शराब का सेवन किया और समझा जा सकता है कि जब प्रशासनिक स्तर पे इतना बड़ा कांड हो रखा है, बावजूद इसके शराब बिक रहे हैं और मिल रहे हैं।
हम्म बिल्कुल रजनीश, इतने लोगों की गिरफ्तारी हो रही है, हंगामा बरपा हुआ, लेकिन आप जैसा बता रहे हैं कि कल रात को भी शराब का सेवन किया गया, उनकी स्थिति भी गंभीर हुई, अस्पताल पहुंचे।
इसका सीधा उदाहरण
आप हमारे साथ बने रहिए। राकेश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राकेश, सवाल ये उठता है, आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि अब तक कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। और रजनीश, सबसे बड़ी बात यह है कि आपने ये बताया कि अभी भी शराब का सेवन किया जा रहा है, क्या पता चल पाया है कि कहां से मिल रहा है? एक तरफ तो ये देखा जा रहा है कि छापेमारी हो रही है, पुलिस प्रशासन सख्ती बरत रही है, और बड़ा सवाल रजनीश ये उठता है कि हर बार क्या होता है कि अधिकारियों पर की बात की जाए, कार्रवाई हो जाती है, ठीक है, थाना इंचार्ज को सस्पेंड कर दिया जाता है, लेकिन क्या एक जो जिम्मेदार लोग हैं उनके खिलाफ जब तक कार्रवाई नहीं होगी ये सिलसिला जारी रहेगा। आपने वहां स्थानीय लोगों से भी बातचीत की होगी, क्या कह रहे हैं, कहां से मिल रहा है? और सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए लोगों के मन में भी डर नहीं है, मातम पसरा हुआ है पूरे गांव में, उसके बावजूद भी ये तस्वीरें देखने को मिल रही हैं।
सबसे बड़ी बात जो है यही है कि इतनी बड़ी घटना हो गई है, मातम पसरा है। अगर मशरक इलाके और आसपास के क्षेत्र की अगर बात करें, बावजूद इसके लोग शराब का सेवन कर रहे हैं और ये मिल रहा है और लोग जो है उन्हें पता है कि कहाँ पे किसके द्वारा शराब जो है वो उपलब्ध हो पा रहा है। और इसका परिणाम है कि जो शराब का सेवन करते हैं या फिर आदी हैं उन्हें शराब शराब जो है वो आसानी से मिल रहा है। तो बड़ा सवाल ये है कि आखिर जिस थाना क्षेत्र की बात है या फिर नाक के नीचे जहां पे सारा कुछ चल रहा है, तो ये मानना कतई मुनासिब या मुमकिन नहीं है कि जो प्रशासन के लोग हैं उनको उनको इस बात की इत्तला नहीं है कि कहाँ पे कौन से लोग हैं जिसके मार्फत ये सारा कुछ चल रहा है। ऐसे में ही विपक्ष जो है वो यहाँ पे आरोप सीधा लगा रहा है कि प्रशासनिक मिलीभगत से सारा कुछ हो रहा है।
बिल्कुल है, और ये सवाल उठना लाजमी है रजनीश के एक तरफ पूर्ण शराबबंदी का राज्य है, उसके बाद ये हालात।
अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है। ये अचार के बिजनेस करके महीने के पांच लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।